नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का Target For IQ में। मैं हूं सत्येंद्र। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा परीक्षा यानी UP PCS-J को निकालने के लिए पांच इंपॉर्टेंट टिप्स जो आप लोगों को अपने प्रिपरेशन के दौरान याद रखने बेहद ज़रूरी हैं। तो चलिए, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो आप लोगों को अगर प्री की बात करते हैं हम लोग तो अपने बिहेवियर में डेली बिहेवियर मतलब जैसे हम लोग खाना खाते हैं, नहाते हैं, धोते हैं या फिर सोते हैं, इसी तरीके से अपनी पढ़ाई के दौरान पढ़ने से ज़्यादा ज़रूरी है एमसीक्यू निकालना। यानी चाहे आप फ्रेशर हैं तभी भी, या आपको काफ़ी समय हो गया तब भी, या आप अभी यूपी judiciary तैयारी कर रहे हैं तब भी, बिकॉज दो पेपर होते हैं जीएस और law पेपर्स के, और दोनों में जीएस में nine minor act plus GS के सब्जेक्ट अल्टीमेटली 20 से 25 सब्जेक्ट आपको हो जाएंगे, और law में 10 एक्ट आप लोगों को प्रीलिम्स में पढ़ने हैं, तो ऑलरेडी लगभग 35 से 40 सब्जेक्ट आपको प्रीलिम्स प्रीलिम्स के दौरान या बेयर एक्ट पढ़ने ही हैं और इंक्लूडिंग करंट अफेयर। तो ऐसे में इन सबको याद रखने के लिए इनका तरीका और पैटर्न कैसा हो, उसके लिए सबसे ज़्यादा बेहतर है कि पढ़ाई के दौरान आप सेपरेट थ्योरी के हिसाब से पढ़ाई करिए और आप डेली जो है वो एमसीक्यू जरूर साथ के साथ लगाइए। और एमसीक्यू भी दो तरीके, तीन तरीके से आपको लगाने हैं। नंबर एक, एक तो आप टॉपिक वाइज घटना चक्र या सिंगल्स की बुक से लगा सकते हैं। दूसरा, आप एक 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 सब्जेक्ट के one by one, one one by one आप सब एमसीक्यू लगाइए, और लास्ट में जब आपको लगे कि सब चीज़ एवरीथिंग गुड चल रही है तो आप लोगों को मॉक और इसके साथ साथ पीवाईक्यू यानी जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं उनका भी एनालिसिस आप लोगों को डेफिनेटली करना चाहिए। तो सबसे पहले आज ही स्टडी करें और सबसे पहले जितने स्टडी करनी है, मान लीजिएगा ज्योग्राफी आप पढ़ें तो ज्योग्राफी पढ़ते वक्त साथ के साथ जैसे रिवर्स ऑफ इंडिया पढ़ा तो उसके टॉपिक्स के एमसीक्यू भी आप साथ के साथ सोल्व करें। इससे आपको पता चल जाएगा कि how to ask in examination और आप अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे और आपको पता लग पाएगा कि एग्जाम में क्वेश्चन बन कैसे रहे, राइट। तो ये आप लोगों को याद रखना है। या फिर आपने बीएनएस पढ़ा या फिर आपने इंडियन एविडेंस एक्ट पढ़ रहे हैं या फिर आप टीपीए पढ़ रहे हैं या आप कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ रहे हैं, तो एमसीक्यू से क्या है कि बहुत सारी चीज़ें आपको हो जाएंगे। और इसके साथ साथ आप लोगों को क्या करने है, जो एमसीक्यू आपसे नहीं आता है, मान लीजिएगा जो एमसीक्यू जो क्वेश्चंस आपसे नहीं आता है उसके आप सेल्फ नोट्स जो हैं वो बनाएंगे और नोट्स को आप अपडेट करते रहेंगे, ठीक है। मतलब नोट्स भी साथ के साथ बनाते रहें ऐसे क्वेश्चन जिन जिन जो आपसे सॉल्व नहीं हो पाए, ठीक है। चलिए टिप्स नंबर टू की हम लोग बात करेंगे और टिप्स नंबर टू है आप लोगों का, वो है प्यारे बच्चों बेयर एक्ट। और बेयर एक्ट में बहुत सारे बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन रहता है कि सर कैसे रीड करें, इतनी डिफिकल्ट लैंग्वेज होती है, हम पढ़े कैसे, इसको देखें कैसे, सर बड़ा दिक्कत हमें होती है बेयर एक्ट में। तो बेयर एक्ट को पढ़ना ही, समझना ही एक judiciary के एस्पिरेंट्स की एक आर्ट होती है, कला होती है, एक हुनर होता है और वो आपको अपने आप ही डेवलप करना पड़ेगा। इसको लेकर तरीका ये है, देखो प्रीलिम्स निकालने के लिए बेयर एक्ट का इंडेक्स को बार बार आप लोगों को रिकॉल करना पड़ेगा और इंडेक्स में भी किसी कीवर्ड को, जैसे आईपीसी आई अभी पुरानी आईपीसी में से बता रहा हूँ कि आईपीसी सेक्शन 21 क्या है, तो पब्लिक सर्वेंट की बात करेगा, यानी आईपीसी सेक्शन 21 पब्लिक सर्वेंट आपको पता होना चाहिए कि इसके अंतर्गत है। एविडेंस एक्ट सेक्शन 45 आपको पता होना चाहिए कि एक्सपर्ट है, तो आपको बेयर एक्ट के इंडेक्स आपकी टिप्स पर याद होने चाहिए, मतलब याद होने चाहिए कि किस सेक्शन में क्या चीज बताई गई है, नंबर एक। और इन इंडेक्स को आप जो भी आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या टीचर्स या इंडेक्स लगे पीवाईक्यू जब आप निकाल लेंगे तब आपको पता चलेगा इन्हीं इंडेक्स में ही जो आपके बेयर एक्ट होते हैं, और बेयर एक्ट में जो बेयर एक्ट आपके पास जो बेयर एक्ट होगा उस बेयर एक्ट में शुरू में ही इंडेक्स दिया होता है कि इस, ये, इस, इस पेज से इस पेज तक, उसकी फोटोकॉपी निकाल कर और उसी इंडेक्स के सामने आपको उसके provision extra fact case law जो है उसी में फिल करते रहने हैं, फिल करते रहने हैं। और जो बड़े टॉपिक हैं, मान लीजिएगा डाइन डिक्लेरेशन है या मैंने एक्सपर्ट आपको बताया, ये मेंस में भी आते हैं और आपको पता होना चाहिए कि जैसे बेल है, समन्स है, इनके प्रोविजन आपको कलेक्टिव पढ़ने पड़ेंगे मेंस में लिखने के लिए। तो ऐसे में आप बेयर एक्ट से इनकी डिटेल स्टडी करें और जब डिटेल स्टडी करें तो इनके आप जो है ब्रेक करके वन लाइनर फॉर्मेट में जो है इन्हें पॉइंट पॉइंटर फॉर्मेट में बना लें ताकि आपको याद हो जाए। ठीक है, तो सबसे पहले क्या इंडेक्स बनाना है, इंडेक्स को साथ के साथ फिल करिए और इंडेक्स को दूसरे नंबर पर आपको क्या करना है, इसको आप लोगों को जो मेंस के टॉपिक हैं, जो मेंस टॉपिक हैं उनको आप लोगों को थोड़ा डिटेल में पढ़ना है। बेयर एक्ट के इंडेक्स के साथ साथ उसको आपको अपडेट भी करना है दूसरे पेन से और आपको हाईलाइट भी कर लेना है चीज़ों को। क्या करना है, हाईलाइट्स आप हाईलाइटर से हाईलाइट भी कर लेना है बेयर एक्ट को और साथ में अपने नोट्स में भी चीज़ें सेल्फ नोट्स मेकिंग आपको करनी है। और बेयर एक्ट क्या है, बिना बेयर एक्ट के कुछ होगा नहीं, ये आप लोगों को ध्यान रखना है लॉ पेपर्स में। तो ये आप और प्रतिदिन पर डे जब भी आप आ, स्टडी करें तो किसी एक एक्ट का बेयर एक्ट जरूर, बेयर एक्ट का इंडेक्स, या तो सोते वक्त कि भैया चलो सोने का समय हो रहा है तो बेयर एक्ट का इंडेक्स एक बार देखा, ये अपनी आदत में आप लोग प्लीज़ डाल लीजिएगा। इसके बाद है टिप्स नंबर थ्री, जीएस पेपर को लेकर यूपी और बिहार में काफ़ी तनाव रहता है, तो इसके लिए स्पेसिफिक टाइम देना पड़ेगा। भले से भाई कितनी बड़ी बड़ी कोचिंगों में आप कर लो, चाहे आप दिल्ली चले जाओ, चाहे इलाहाबाद या फिर लखनऊ या पटना, लेकिन अगर जीएस पेपर आपने ध्यान नहीं दिया तो डेफिनेटली घट जाएगी घटना। ये मैं डेफिनेटली आपको बता दे रहा हूँ। लाखों रुपए खर्च कर दोगे लेकिन अगर जीएस पेपर नहीं देखा तो बिहार और यूपी के सपने भूल जाना भाई। इसलिए आपके अपने टाइम टेबल में चाहे आप सात घंटे पढ़ते हो या छः घंटे पढ़ते हो, इसके लिए भी आपको ऑनेस्टली से टाइम निकालना पड़ेगा। और इसके भी आपको जीएस में आपको पता ही है, इसके इसको लेकर मैं अलग से टिप्स बताऊंगा। आपको हिस्ट्री, आपको ज्योग्राफी, आपको करंट पॉलिटी यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशन में पॉलिटी और जनरल साइंस जनरल साइंस और नंबर छः सॉरी नंबर पाँच करंट अफेयर। ये तो है मेजर जो आपको बड़े पैमाने पर पढ़ने पड़ेंगे। मतलब इनके आपको नोट्स भी बनाने हैं, इनके आपके एमसीक्यू भी मेहनत लगा के करनी है और इनका रिवीजन भी आपको करना है और डीप में भी पढ़ना है, इवन प्री और मेंस में। कुछ माइनर टॉपिक्स हैं जो जैसे आपको मिलेंगे, जैसे एनवायरनमेंट है, जैसे आप लोगों का साइंस एंड टेक है, साइंस एंड टेक हो गया, या फिर आप लोगों का जनगणना हो गई, सेंसस, ठीक है, या फिर स्पेशल जीके होती है वो, या फिर स्टैटिक पार्ट होता है। इसको आप माइनर में लिख सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। जैसे इकोनॉमिक्स भी, भी बच गया तो इकोनॉमिक्स भी लिख सकते हैं। इसको पार्ट्स में बनाकर और इन पर प्रायोरिटी देनी है। और डेली आप लोगों को, क्योंकि अभी तैयारी आने वाली है तो अभी वैकेंसीज आएंगी इस साल, तो फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 से आपको करंट अफेयर फॉलो करनी है, करंट अफेयर फॉलो करनी है। और करंट अफेयर के और इन सबको याद करने का तरीका वही है जो मैंने बताया। करंट अफेयर तो आप एमसीक्यूज तो नहीं होंगे, लेकिन इसको आप अपडेट रहिएगा। इन सब के एमसीक्यू निकालिए, जैसे इंडस सिविलाइजेशन आपने पढ़ी तो एमसीक्यू निकालिए, फिर पढ़िए, पहले एमसीक्यू निकालिए फिर पढ़िए, तो आपको क्लैरिटी हो जाएगा कि भाई पूछा कैसे। आपका मतलब परीक्षा उपयोगी पढ़ना है आपको, ठीक है, ज्ञान उपयोगी नहीं पढ़ना। आपको ध्यान क्या होना चाहिए, एग्जाम में क्या पूछा जा रहा है, उस कॉन्टेस्ट में आपको तैयारी करनी है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है भाई। तो इन पर ज़्यादा प्रायोरिटी, इनके क्या, इनका मैंने आपको बताया, नोट्स इनके बनाइए, एमसीक्यू इनके बनाइए और रिवीजन इनका करिए, और पीवाईक्यू से हेल्प आप लोगों को लेनी। जीएस को लेकर अगले वीडियो में डिटेल से डिस्कस करूंगा। अभी चलते हैं रिवीजन। जब आप ये काम करोगे तो अपने टाइम टेबल में देखो, टाइम टेबल में मैंने बताया था कि 24 घंटे में से जीएस को लेकर भाई आपको कम से कम दो घंटे, टू आवर्स प्लीज़ जरूर फिक्स रखिए। और अपने रिवीजन के लिए, मतलब आप पूरे दिन कुछ पढ़ रहे हो, अच्छी बात है, जीएस पढ़ा, law पढ़ा, माइनर एक्ट पढ़े, मेजर एक्ट पढ़े, सब कुछ पढ़ा, और अगर आप रिवीजन नहीं करें ना तो भाई गलत, सब कुछ अनर्थ हो जाएगा। मतलब रिवीजन आपकी हैबिट में होना चाहिए, बिना रिवीजन के रहे सिलेक्शन नहीं हो सकता आपका, बिकॉज आप पढ़ते तो चले जाएंगे, लिखते चले जाएंगे, नोट्स बनाते चले जाएंगे, पर दिमाग में याद कैसे रहेगा? दिमाग में याद रहता है जब आप रिवीजन करेंगे, वो भी बोल बोल के। तो आप लोगों को दो से दो आवर्स आपको रिवीजन करना है। रिवीजन कैसे, रिवीजन किस चीज़ का आसानी से हो सकता है, इसके लिए आप शॉर्ट नोट्स जरूर बनाया करें। शॉर्ट नोट्स जो क्रिप्स नोट्स बोलते हैं उन्हें, कंसाइज फॉर्मेट में ऐसे नोट्स जरूर बनाइए। जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है तो इसे स्ट्रक्चर में बनाइए, इतने अध्यक्ष, इतने कमिश्नर, इतने अपॉइंटमेंट कौन करता है। बहुत कंसाइज में, में आपको क्या बनाना है, स्ट्रक्चर रूप से बनाना है। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बता देता हूँ, जैसे इलेक्शन कमीशन है, एक इलेक्शन कमीशन है, ठीक है, क्योंकि नोट्स बनाना ही आपको एग्जाम के नज़दीक लेके जाएगा, तो इसके आप लोगों को इसका बताना है कि भाई इस इसका गठन कब हुआ, इसका गठन मतलब बना कब, ये स्टेब्लिश कब हुआ, भाई इसकी कंपोजिशन यानी इसकी संरचना क्या है, कब बना। जैसे एक कमिश्नर होगा और दो इसमें अदर कमिश्नर होते हैं, ठीक है। फिर इनके अपॉइंटमेंट कौन करेगा, फिर इनका रिजाइन किसे देंगे, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, इसके ऑब्जेक्ट के बाद इसकी आ, और काम क्या है, इसका वर्क क्या है या ड्यूटीज़ क्या है। इस तरह के अगर आप इस तरह के बनाएंगे स्ट्रक्चर जिसमें हम flow chart, diagram, synopsis and इन सब चीज़ों का सहारा लेंगे तो रिवीजन करने में आपको बेहद आसानी होगी, ठीक है। तो ये आपको रिवीजन के दौरान याद रखना है और रिवीजन में कोई चीज़ आपको नहीं आ रही तो उसे आपको नोट कर लेना है, कर लेना है, ठीक है। और रिवीजन करते वक्त आप लोगों को एक चीज़ और ध्यान रखना है कि जो चीज़ें सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट लगे, मतलब जैसे एमसीक्यूज़ हैं तो कम से कम टू टाइम्स उनको निकालिए, पीवाईक्यू निकालिए टू टू से थ्री टाइम्स, ठीक है। तो ये ज़्यादा और आपको स्ट्रॉन्ग बनाएंगे। और मेंस के टॉपिक्स भी आप रिवीजन करिए, जो कोर टॉपिक है, जैसे मान लीजिएगा इंडियन आईपीसी है, तो आपको पता है आईपीसी में 20 से 25 टॉपिक हैं जो मेंस में आते ही आते हैं, मतलब क्रीम जो एवरग्रीन टॉपिक है, इन्हीं को आप मल्टीपल टाइम रिवीजन करिए, ज़्यादा मत करिए, बस इन्हीं को आप इन्हीं को आप जैसे रोबरी, डकैती है, या फिर आपका मर्डर है, कल्पेबल होमिसाइड है, या फिर होमिसाइड है, या फिर आपका अटेम्प्ट टू मर्डर है, और दंगे हैं, ठीक है, जो भी मेंस में टॉपिक आते हैं मेजर मेजर, तो उनको आप मल्टीपल टाइम रिवाइज करेंगे, फिर देखना आपको बड़ा आसान लगेगा और चीज़ें आपके लिए बड़ी ईजी हो जाएंगी, ठीक है। इसके बाद है आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, यानी डेली भाई कई बार बोल चुका हूँ मैं, डेली कुछ भी करें जो आपने पीछे पढ़ा इंक्लूडिंग आप ट्वेंटी पेज लिखिए, मतलब ये मेरा फार्मूला है twenty page formula, twenty page formula भाई क्या कि जो मैंने पीछे बताया वो पेज भी काउंट कर लो। मान लो जो मैंने पीछे बताया आपने उसके दौरान पांच पेज लिख दिए तो पंद्रह ये, पंद्रह मान लो ये, तो टोटल ट्वेंटी, मतलब चौबीस घंटे में बीस पेज लिखिए, चाहे भाई कैसे भी लिखिए। कैसे का मतलब चाहे आप पढ़ते वक्त लिख रहे हो, एमसीक्यू वर्क करते हो, किसी क्लास में लिख रहे हो, देखते हुए लिख रहे हो, परंतु एटलीस्ट आपको ट्वेंटी पेज लिखने ही पड़ेंगे। और इसके लिए आप मेंस के जो आपके, क्योंकि बिना मेंस के तो भाई कुछ होगा नहीं, मेंस के जो पी वाई क्यू हैं प्री प्री उनकी प्रैक्टिस करिए। आप टारगेट डिसाइड कर लो ना, एक घंटे में, सॉरी एक सब्जेक्ट का रोज एक क्वेश्चन लिखने का टारगेट कर लो भाई, दो क्वेश्चन। जैसे आईपीसी है, बीस से पच्चीस टॉपिक है, एक टॉपिक पर डे लिखो तो बीस दिन में आपने आईपीसी कंप्लीट कर दी। मतलब एक टॉपिक एटलीस्ट एक को कह रहा हूँ मैं, अगर आप चाहो तो पांच लिख दो एक दिन में तो चार दिन में खत्म हो जाएंगे। एविडेंस एक्ट के दस से पंद्रह टॉपिक है, एक दिन में आप दो डिसाइड करोगे तो एक सप्ताह में वो पूरे हो जाएंगे। तो इतना डिफिकल्ट है नहीं जितना आप लोग हवा समझ रहे हो उसको, ठीक है। तो ये मेंस आंसर राइटिंग करिए और इसी को फिर अपने दिमाग में स्ट्रक्चर इसको याद करने की कोशिश करिए, ये सबसे बेहतर ज़रूरी है। और जब एग्जाम हो तो आप Target For IQ की मेंस की टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, वो और बेनिफिट रहेगी। इन सब के अगर आप तैयारी और अच्छे से करना चाहते हैं मेरे साथ क्लास में कि नोट्स, कंटेंट, रिसर्च सब आपको मिले, बस आपको सुनना और समझना है क्लास में, तो आप हमारे Target For IQ के बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मैं जीएस और माइनर एक्ट पढ़ा रहा हूँ, law हमारे मम्मी जैन सर पढ़ा रहे हैं, तो आप लेकिन ज्वाइन कर सकते हैं और इसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं। सीधा काम आपको हमारे नोट्स पढ़ने और क्लासेस देखनी और रिवीजन करना। इवन मैं रिवीजन खुद कराता हूँ, करंट अफेयर की क्लास में खुद अलग से लेता हूँ, तो और एमसीक्यू भी मैं कराता हूँ। मतलब ऑल दो यूट्यूब पे शायद ही कोई होगा जो एमसीक्यू भी क्लास में बच्चों को कराए, मैं एमसीक्यू भी पर टॉपिक बाय टॉपिक के बाद अप, अपने बैचेस में करा रहा हूँ, जिसमें यूपी judiciary और बिहार judiciary के लिए। तो आप फटाफट से इस नंबर पर व्हाट्सअप कॉल करके क्वेरी ले सकते हैं। अभी हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं Target For IQ, यदि आपको कोई कोर्स परचेज करना है तो, ठीक है। साथ में नोट्स और करंट अफेयर के लिए आप चैनल को जरूर फॉलो करिएगा। उम्मीद करता हूँ ये पांच बातें आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होंगी और आप इन्हें फॉलो करेंगे और डेफिनेटली सफलता प्राप्त करेंगे। थैंक यू, मिलता हूँ फिर किसी नए लेक्चर में।